चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
देखो भाई, यूट्यूबर बनना एक बहुत मुश्किल काम है, ये इतना आसान काम नहीं है। मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मैं एक यूट्यूबर हूँ और मुझे मालूम है कि क्या-क्या परेशानी आती है। अभी मैं एक नई चीज़ के बारे में बात करने वाला हूँ। अगर आप व्लॉगर हैं या सोच रहे हैं एक Vlogging Channel खोलने का या यूट्यूब पर आने का आप सोच रहे हैं, तो ये दो बातें आपके साथ मैं शेयर करना चाहता हूँ। और साइबर सिक्योरिटी से रिलेटेड भी ये चीज़ है, इसलिए मैंने सोचा इसके बारे में कंबाइंड एक बात की जाए, ये ज़रूरी है। अभी यूट्यूब ने अपनी पॉलिसी में कुछ चेंजेस किए हैं जिसके अंदर में दो चीज़ें आई हैं कि अगर आपने पार्टनर्स प्रोग्राम के लिए अप्लाई नहीं कर रखा है, that means अगर आप अपने यूट्यूब चैनल से पैसा नहीं कमाना चाहते हैं, उसके बावजूद भी अगर आपने अप्लाई नहीं कर रखा भाई कि भाई मुझे पैसा कमाना नहीं है यूट्यूब से, फिर भी आपकी वीडियोस पर एड्स आएंगे और उसकी एड की जो रेवेन्यू आएगी वो यूट्यूब ले जाएगा। ये पहली चीज़ है। दूसरी चीज़ है फेशियल रिकॉग्निशन डेटा से रिलेटेड, मतलब आप अपनी वीडियो में किसी दूसरे इंसान का चेहरा नहीं दिखा सकते उसके परमिशन के बिना। अब मुझसे लोग पूछेंगे सागर भाई ये क्यों हो रहा है, चेहरा क्यों नहीं दिखा सकते हैं हम किसी और का? क्या ये पॉसिबल है कहीं बाहर भीड़ भरे इलाके में व्लॉग करना किसी दूसरे इंसान का चेहरा दिखाए बिना? मैं एक व्लॉगर भी हूं और इस परेशानी को मैं समझ पा रहा हूं, ये बहुत ही मुश्किल है गाइज। आप अगर किसी क्राउडेड एरिया में, मेले में या कहीं भी जा रहे हैं तो नो डाउट पीछे लोग जाएंगे, आगे बहुत सारे लोग जाएंगे, क्योंकि वो पब्लिक प्लेस है, सब जगह घूम रहे हैं, तो चेहरे तो लोगों के नज़र आएंगे। हाँ, एक चीज़ हो सकती है कि कोई ऐसा कैमरा इस्तेमाल किया जाए जो सिर्फ आपके फेस पर फोकस करे और जो पीछे बैकग्राउंड है जो उसको ब्लर कर दे, जिससे लोग तो नज़र आए लेकिन चेहरा नज़र ना आए। अब मुझसे पूछेंगे सागर भाई क्या मतलब क्या है, प्राइवेसी का इशू है, क्यों चेहरा क्यों नहीं दिखाना? ये इसलिए कि अब जो इंसान का चेहरा है ना, जो हम ये चेहरा लेके घूम रहे हैं, ये मात्र एक चेहरा नहीं है, ये एक चाबी है। <laughs> बोले सागर भाई क्या पागल हो गए हो क्या, चेहरे को चाबी बना रहे हो? मैं बताता हूँ, बहुत सारे फ़ोन्स में फेशियल अनलॉक मतलब फेस अनलॉक आता है ना, आपको पता है ना, मतलब वो फेस दिखाइए आप फ़ोन को, फ़ोन अनलॉक हो जाता है। कई सारे ऐसे लोग होंगे जो भी ये वीडियो देख रहे होंगे, उनके फ़ोन में ये फीचर होगा, मतलब फेस अनलॉक आप कर सकते हो। So that means face, facial data biometrics में ही आता है, फेशियल डेटा भी एक तरह की चाबी है। It's like कि लोग अपने चेहरे के ऊपर अपना एटीएम पिन लेके घूम रहे हैं, वही हो गया ना, क्योंकि आजकल बहुत सारे डिवाइसेस फेस से अनलॉक होते हैं। अब ये पॉलिसी अमेरिका में बनी है क्योंकि अमेरिका की टेक्नोलॉजी लेटेस्ट है, सब वहां पर हाईटेक है और जो चीज़ें खोलने के लिए लोग फेस का इस्तेमाल ना बहुत ज़्यादा करते हैं। भारत में इसका इस्तेमाल इतना ज़्यादा नहीं होता, मोबाइल फ़ोन के आने के बाद काफ़ी हो गया है। फिंगरप्रिंट अनलॉक का जो भी चलन है ना, वो भारत में मोबाइल फ़ोन के उससे ही आया है। और दूसरा जो रिटेलर वगैरह जो आपका थंबप्रिंट वगैरह लेते हैं और आधार कार्ड, इन तीन चार चीज़ों की वजह से ही ये चीज़ भारत में बहुत प्रचलित हुई है, नहीं तो ये नहीं आती।
ऐसे ही अमेरिका में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं ऑथेंटिकेशन की जहाँ पर फेशियल डेटा, फेशियल रिकॉग्निशन का इस्तेमाल किया जाता है। इसीलिए वहाँ उस थ्रेट्स को, उस थ्रेट को देखते हुए ये पॉलिसी लागू की गई है जो कि पूरी दुनिया में लागू होती है, क्योंकि अमेरिका इस चीज़ को जानता है और यूट्यूब इस चीज़ को जानता है कि आज नहीं तो कल लोग फेस को इस्तेमाल करेंगे चीज़ों को अनलॉक करने के लिए। और अगर किसी का फेस आप ऐसे ही दिखा रहे हो that means यार उसका, उसका जो डेटा है, फेशियल डेटा है, वो दिखा रहे हो। चाइना में आपको पता है क्या होता है, वहाँ पर ऐसे कैमरा लगे हुए हैं जो उनके सिटीजन्स के फेस को रीड करते हैं और वो डेटा कैप्चर करके रखते हैं। इससे पता रहता है कि कौन सा नागरिक किस वक्त पे कहाँ जा रहा है, ये सरकार ट्रैक, ट्रैक करती है वहां पर। ऐसे बहुत सारे देश हैं, कोरिया, नॉर्थ कोरिया और बहुत सारे ऐसे देश हैं जिन पर ये आरोप है कि लोगों के फेशियल डेटा को वो कैप्चर करके रख रहे हैं, स्टोर करके रख रहे हैं, ताकि वो पता लगा सके कि कौन सा सिटीजन कहाँ गया है। वहाँ सिटीजन पॉइंट्स होते हैं और बहुत अजीब अजीब चीज़ें चल रही हैं इन सब चीज़ों को लेके। कैमरास लगाए जा रहे हैं, पब्लिक सर्वेलेंस हो रहा है, बड़े बड़े विसल ब्लोअर इस चीज़ को ब्लो कर, मतलब ब्लो करते हैं, मतलब <laughs> एक्सपोज करते हैं। तो ये है। अब बहुत मुश्किल होगी यार व्लॉगर्स को ऐसे व्लॉग करना, ये मुझे लगता है। आपकी क्या राय है आप मुझे बताइए। अब देखो एक चीज़ के बारे में और बात करना चाहता हूँ। ऐसे बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं जिन्होंने ये देखा कि भाई अब ऐड तो कमा रहा है, यूट्यूब पे हमारा नहीं जम रहा है, और तो हम ना एक अलग प्लेटफॉर्म बना लेते हैं अपना, एक ऐसी वेबसाइट बना लेते हैं जो जहाँ पर हम वहाँ पर अपनी वीडियोस डालेंगे। क्या आप ऐसा कर सकते हो? देखो टेक्निकली देखा जाए तो it's very easy nowadays, you can make a website within 15 minutes. बहुत आसान है, 15 मिनट के अंदर आप एक ऐसी वेबसाइट तैयार कर सकते हैं जहां पर आप अपनी वीडियो पोस्ट करेंगे और होस्ट करेंगे, लोग आके देखेंगे, नो डाउट। लेकिन सबसे बड़ी परेशानी उसके बाद से शुरू होती है। वेबसाइट बनाना कोई बहुत बड़ा टास्क नहीं है। इनफैक्ट अगर आप मुझे बोलोगे तो मैं अगली वीडियो में आपको बनाना सिखा दूंगा। ऐसी वेबसाइट जिसमें आप वीडियो अपलोड कर सकते हो, पोस्ट कर सकते हो, बहुत ईजी है। लेकिन मेन प्रॉब्लम यहाँ पर यह होगी कि आप ऑडियंस कहाँ से लाओगे। जो बड़े-बड़े लोग हैं उनके लिए तो बहुत आसान बात है, उनकी पहले से ऑडियंस है, जो पहले से यूट्यूबर है। नया इंसान कहाँ से ऑडियंस लाएगा, सबसे बड़ी प्रॉब्लम। दूसरी बात, आप उससे पैसा कैसे कमाओगे? पैसा कमाना तो यूट्यूब पे रहोगे ना, वैसे वहाँ क्यों आओगे? तो ये भी क्वेश्चन है। तो इतना आसान नहीं है बनाना, technically it's very easy, but उसको रन करना, ऑडियंस लाना, ये मेन प्रॉब्लम है। ऐसे तो आपको पता है कि हम लोग एक से एक एंड्रॉयड डेवलपर बैठा हुआ है, आपको मालूम है। जब टिकटॉक बैन हुआ था ना, उसके बाद बहुत सारे एंड्रॉयड डेवलपर्स को तो मैं पर्सनली जानता हूं जिन्होंने मुझे ये आइडिया शेयर किया था कि तुम, अगर मैं कोई ऐप बनाऊं तो तुम शेयर करोगे? तो मैंने बोला ज़रूर करूंगा यार, क्यों नहीं करूंगा। बोले मैं सोच रहा हूं या मैं सोच रही हूं कि मैं टिकटॉक जैसी एप्लीकेशन बनाऊंगी और हम, टिकटॉक तो बैन हो गया तो हम उसकी जगह ले लेंगे, लाखों में करोड़ों में खेलेंगे। मैंने बोला ठीक है, बात तुम्हारी ठीक है, तुम अच्छी डेवलपर हो, बना लेती हो, ठीक है, बट तुम ऑडियंस कहाँ से लाओगी? ये मेन पंगा है ना। अब मैं एक यूट्यूबर हूँ, मैं कहाँ इतनी ऑडियंस कहाँ से इकट्ठा कर लूँगा, राइट? मेरी भी एक सीमा है, मेरी भी एक लिमिटेड ऑडियंस है, ऐसा तो नहीं है पूरी दुनिया देख रही है मुझे। और सारे फीचर इंट्रोड्यूस कराना आपको मालूम है जब कोई प्लेटफॉर्म बनाते हैं तो उसका रिजॉल्विंग मैकेनिज्म भी होता है, जो पंगा हो रहा है कि कोई अगर रिपोर्ट कर रहा है उस चीज़ को हटाना, मैनुअली एक हर एक वीडियो को रिव्यू करना, इसके लिए स्टाफ चाहिए, पूरी भरी पूरी कंपनी चाहिए। लोग मुझसे सवाल करते हैं कि भाई एक ऐप ही तो है, इसके लिए इतने एम्प्लॉय क्यों रखे होते हैं? अरे भैया बहुत लफड़ा है, अकाउंट सेक्शन अलग होता है, टेक्निकल डिपार्टमेंट अलग होता है, पीआर टीम अलग होती है, एडवर्टीजमेंट अलग होती है, कैंपेन बनाने वाले अलग होते हैं, दस तरह के पंगे होते हैं एक ऐप को चलाने के लिए। ये ऐप नहीं है, पूरी कंपनी है ये। <laughs> समझ रहे हो आप मेरी बात को? तो यहाँ पर मैंने कुछ परेशानियों के बारे में आपको बताया जो यूट्यूबर्स के सामने आएगी जो व्लॉग करते हैं पब्लिक में। अब देखते हैं इसका क्या होता है। और मैंने आपको बता दिया कि कैसे जो यूट्यूबर्स हैं वो अपनी एक अलग वेबसाइट बना रहे हैं। क्या आपको बनानी चाहिए? मेरे हिसाब से अगर आप बहुत छोटे लेवल पे हो, इतनी ऑडियंस नहीं है तो कोई ज़रूरत नहीं है। यूट्यूब अभी भी बहुत बढ़िया प्लेटफॉर्म है और आप उस पर कंटिन्यू कर सकते हो, लेकिन ये टोटली आप पर डिपेंड करता है। अगर आप चाहते हैं बड़े उसमें चैलेंज पे जाना तो जाइए, बट मैंने आपको बता दिया उसका कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है, राइट। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर। मेरा डीमोटिवेटेड मतलब डीमोटिवेटिंग ऐसे कोई चीज़ मत समझ लेना इसको कि यार हमें बहुत ज़्यादा डीमोटिवेट कर रहे हैं और इसका जो बात है वो बहुत डीमोटिवेटिंग लग नहीं, वो नहीं बोल रहा हूँ मैं, बट मैं आपको सच्चाई बता रहा हूँ, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, अपने दोस्त के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और इथिकल HACKING में इंटरेस्ट है, अगर आप साइबर सिक्योरिटी के बारे में और ज़्यादा जानना चाहते हो, इथिकल HACKING के बारे में और ज़्यादा जानना चाहते हो, तो आप डिस्क्रिप्शन चेक करो। टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ के तीन इथिकल HACKING कोर्सेज हैं जो आसान भाषा में आपको इथिकल HACKING सिखा देंगे। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करें। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.
Wastelands through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.